नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। तो दोस्तों अगर हम अर्थ की बात करें तो अर्थ बना है 4.56 बिलियन ईयर्स पहले और बनने के 2.56 बिलियन ईयर्स तक, यानी लगभग 2 बिलियन साल पहले तक अर्थ में कोई मेजर माउंटेन्स नहीं हुआ करते थे। और अगर हम देखें अर्थ में माउंटेन तब बने हैं जब अर्थ में plankton based life forms dominate किए हैं, उसके बाद हमको माउंटेन्स देखने मिलते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, मैं जिस तरफ इशारा कर रहा हूं वो यही है कि अर्थ के माउंटेन्स के बनने के पीछे जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो और कुछ नहीं, वो Planktons हैं। तो आइए आज की इस क्लास में जानेंगे कैसे Planktons होने की वजह से अर्थ में माउंटेन्स बने। तो दोस्तों मेरा नाम Kinjal choudhary और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Pathfinder पर। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ नीचे दी गई Unacademy प्रोफाइल है, वहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और आखिरी कुछ दिन है, जल्दी से जाएं अगर आप Unacademy सब्सक्रिप्शन लेने का सोच रहे हैं तो यही वक्त है, क्योंकि प्राइस हाइक होने वाली है। तो KC10 code का इस्तेमाल आप जरूर करें। तो दोस्तों न्यूज में क्या है? न्यूज में है, जैसा आप देख सकते हैं, 2 बिलियन साल पहले Planktons होने के वजह से माउंटेन्स बने हैं। तो जी हाँ दोस्तों, माउंटेन्स अगर हम देखें तो पृथ्वी में 2 बिलियन साल पहले, उसके पहले के इतिहास में आप जाएंगे 4.5 बिलियन साल से लेकर 2.5 बिलियन साल तक, तो आपको माउंटेन्स बनते हुए नहीं दिखेंगे। लेकिन अर्थ के जो माउंटेन रेंजेस हैं वो इस वजह से बन पाए क्योंकि अर्थ में Planktons आए और Planktons का रोल था लुब्रिकेशन ऑफ रॉक स्लैब्स। तो मैं क्या कह रहा हूं, जल्दी आप सब कुछ समझ जाएंगे। तो दोस्तों अगर हम माउंटेन्स की बात करें तो वो कैसे बनते हैं, तो जैसा आपको मालूम है जब टेक्टोनिक प्लेट्स आपस में टकराते हैं तो उस दौरान जो टेक्टोनिक प्लेट्स हैं वो एक दूसरे के अगेंस्ट स्लाइड करते हैं और स्लाइड करके, जैसा आप नीचे इस देख पा रहे होंगे इस जिफ में, वो स्लाइड करते हैं और स्लाइड करके रॉक्स पाइल अप करते हैं एक दूसरे के ऊपर, जैसा ये तो हम सब जानते हैं। पर दोस्तों रॉक्स के बीच में इतनी ज्यादा फ्रिक्शन होती है कि इतने आसानी से रॉक्स इजीली एक दूसरे के खिलाफ पाइल अप नहीं कर सकते, स्लाइड नहीं कर सकते। तो इनको मूव कराने के लिए एक लुब्रिकेंट चाहिए, तो वो लुब्रिकेंट का रोल प्ले किया है Planktons ने। तो ये Planktons अगर आप देखें तो अगर हम पृथ्वी की बात करें तो जैसा मैंने आपको बताया 4.56 billion years ago earth form होता है, शॉर्टली उसके बाद मून बनती है। 4 बिलियन साल पहले अर्थ के ओल्डेस्ट रॉक्स हमको देखने मिलते हैं और फिर करीबन 2.5 बिलियन साल के बाद कुछ वर्ष पूर्व आप देखें तो होता यूं है कि अर्थ में ऑक्सीजन डोमिनेट करने लगता है, ऑक्सीजन बढ़ने लगता है और उसके बाद आज की जो लाइफ फॉर्म है जो कि ऑक्सीजन पर निर्भर करती है, रेस्पिरेशन करती है, जैसे कि Planktons, वो सब बढ़ने शुरू हो जाते हैं और ओशंस में plankton based life form dominate करने लगती है और उसके शॉर्टली आफ्टर आपको माउंटेन्स, Fold Mountains देखने मिलेंगे। तो आइए अब हम जानते हैं कैसे Planktons और Fold Mountains का क्या रिश्ता है, जल्दी से इसको समझते हैं।
तो दोस्तों अगर हम देखें तो ओशंस में आज भी आप देखें तो इस प्रकार से ओशन के फ्लोर में ऊपर के पानी में जो भी ऑर्गेनिक मैटर है वो क्या करता है, कंटिन्यूअसली नीचे गिरता रहता है। Planktons हैं तो Phyto Planktons हैं, जू Planktons हैं। वैसे फाइटोप्लैंक्टन जू प्लैंक्टन क्या होते हैं मैं क्लास के एंड में कवर कर दूंगा, मैं अभी मान के चलता हूं कि आपको मालूम है, अदरवाइज जिनको मालूम है उनकी समय के साथ वेस्टेज होगी तो वो नहीं करते हैं। तो ठीक है दोस्तों, तो होता यूं है कि दो बिलियन साल पहले आप देखें तो Planktons इस प्रकार से पानी में डोमिनेट कर रहे होते हैं, और आज भी अगर आप देखें तो जो लाइफ फॉर्म है वो ओशन के फ्लोर में इस प्रकार से कंटिन्यूअसली गिरती रहती है। आज भी देखें तो Planktons मरते हैं, ओशन के फ्लोर में गिरते हैं। इसके सिवा जो भी ऑर्गेनिक वेस्ट है, फिर वो चाहे डेब्रीज हो, फीसेज हो, जो लिविंग थिंग है उसकी जो ऑर्गेनिक फीसेज गिर रही हैं वो भी ओशन के फ्लोर में गिरती हैं। अब ये सब कुछ कार्बन रिच है, Planktons की जो डेड बॉडी है वो भी कार्बन रिच है। तो दो बिलियन साल पहले जब Planktons डोमिनेट करने लगते हैं ओशन फ्लोर को, तो इस प्रकार से वो मरते हैं, गिरते हैं और क्या बनते हैं, तो ओशन फ्लोर में गिरने लगते हैं। तो वो जैसे गिरते हैं वो मिट्टी में, सैंड में क्विकली बरी होने लगते हैं। धीरे धीरे उनपे layer by layer by layer उनका प्रेशर बढ़ने लगता है, वो रॉक्स में तब्दील होते हैं। धीरे धीरे और लेयर बढ़ता है तो टेम्परेचर प्रेशर बढ़ता है और ओवर टाइम वो किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, तो Graphite, जो कि कार्बन रिच आप देखें तो पत्थर है, तो Graphite में वो कन्वर्ट हो जाते हैं। फिर कुछ इस प्रकार से जब टेक्टोनिक प्लेट्स एक दूसरे के खिलाफ कन्वर्ज करते हैं, टकराते हैं, तो आप अगर देखें तो जब प्लेट्स टकराते हैं तो इस प्रकार से यहां पर वो एक दूसरे के खिलाफ पुश करते हैं, लेकिन उनके बीच में ओशन फ्लोर की ही तो मिट्टी है, यही तो वो मिट्टी है जो कि आप देख रहे हैं यहाँ पे। तो ये जो मिट्टी है ये किसमें रिच होगी, Graphite में रिच होगी ना, क्योंकि Planktons मरे हैं। तो ये Planktons क्या करते हैं, ये लुब्रिकेट करवाते हैं, जिसके अराउंड जो रॉक्स हैं, जो रॉक स्लैब्स हैं, वो फोल्ड हो पाते हैं और इस वजह से माउंटेन रेंजेस बन पाते हैं। तो दोस्तों आप मुझसे पूछेंगे सर ये तो एक प्लेट ओशनिक है, दूसरा प्लेट कॉन्टिनेंटल है, उसमें बनते हुए उसमें जो Fold Mountains है जैसे एंडीज हो गया, रॉकीज हो गया, कॉर्डिलेरा टाइप माउंटेन्स है, उसमें तो समझ आता है, हिमालयाज में कैसे, वो तो कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट प्लेट कन्वर्जेंस है। तो यहां पर आपको बताना चाहूंगा, आज भले हिमालय आपको कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट प्लेट कन्वर्जेंस दिखता है, लेकिन पास्ट में वहां भी टेथीस सी हुआ करती थी जो कि यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट को सेपरेट करती थी, तो वो ओशन फ्लोर में तब भी Planktons रहा करते थे। तो वो Planktons क्या बनाए, कुछ उसी प्रकार से Graphite बने, और जिस वजह से इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट टकराए। तो जब टकराए तो कन्वर्जेंस के साथ स्लाइडिंग हो सकी बिकॉज ऑफ दिस Graphite, जिसने लुब्रिकेंट का काम किया। तो यही आपको मैं यहाँ पर इस पिक्चर में दिखा रहा हूं कैसे ओशन है जिसमें प्लैंकटन बेस्ड लाइफ है, तो उसने कार्बन रिच मड बनाया ओवर टाइम जो कि Graphite में तब्दील हुआ, और ये Graphite रॉक्स के बीच में इनकी जो स्लाइडिंग हुई, जो फोल्डिंग हुई, इसमें ये लुब्रिकेंट का काम किए सो दैट रॉक्स के लेयर एक दूसरे के खिलाफ स्लाइड कर सकें।
तो प्लैंकटन क्या होता है दोस्तों? प्लैंकटन अगर हम देखें तो अगर हम ओशन में रहने वाले जीवों को बांटें या पानी में भी रहने वाले जीवों को बांटें तो इस प्रकार से बांट सकते हैं, प्लैंकटन और नेक्टन। नेक्टन वो जीव होते हैं जो कि खुद से मूव कर सकते हैं, ट्रैवल कर सकते हैं, उनका वेल डेवलप्ड स्केलेटल सिस्टम होता है। वहीं प्लैंकटन कौन होते हैं जो कि खुद से मूव नहीं कर सकते, जो कि पानी के साथ बहते रहते हैं, गो विद द फ्लो, तो उनको कहते हैं प्लैंकटन। अब प्लैंकटन दो प्रकार के हो सकते हैं, अगर फोटोसिंथेसिस करते हो तो उनको क्या कहेंगे, प्लांट टाइप के प्लैंकटन को फाइटोप्लैंक्टन। अगर जानवर हो, फोटोसिंथेसिस ना करते हो, ऑटोट्रॉफ ना हो, हेटेरोट्रॉफ हो, तो उनको कहेंगे जू प्लैंकटन। तो प्लैंकटन से अगर हम देखें तो जो माइक्रोस्कोपिक प्लांट या एनिमल्स हैं जो कि मरीन फूड चेन को स्टार्ट करवाते हैं, उसके बेस पर आप देखें तो हमको फाइटोप्लैंक्टन, जू Planktons ही दिखते हैं। तो कोई भी मरीन फूड चेन आप देखें फाइटोप्लैंक्टन से स्टार्ट होता है, फिर जू प्लैंकटन जाता है, फिर स्मॉल फिश, फिर लार्ज फिश, इस प्रकार से अलग अलग फूड चेन्स मरीन रीजन में देखने मिल सकते हैं। चाहे तो आप इसको Pathfinder में जब मैंने एनवायरमेंट का कोर टॉपिक कवर किया है वहां पर आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो यही कहानी आपको बताई गई, Planktons मरे, वो किसमें कन्वर्ट हुए, ऑर्गेनिक रिच रॉक्स में, वो ओवर टाइम Graphite बना, जो कि Graphite ने क्या किया, इन रॉक्स के बीच में लुब्रिकेंट का काम किया। आज भी अगर हम देखें तो Graphite का इस्तेमाल किया जाता है लॉक्स, हिंजेस, जिप्स में एज अ लुब्रिकेंट। तो क्या ये चेंजेस पहले हुए हैं, कैसे हुए हैं, क्या आज हमको इसका कुछ प्रमाण दिखता है? तो जी हाँ दोस्तों, आज भी अगर हम ओल्ड माउंटेन्स देखें तो इस प्रकार से प्रीवियस ओरोजेनी अगर हम देखें तो 2.1 बिलियन ईयर्स एगो, 2.2, 2, 2.1, 1.8, 2, 2, 2, 2, 1.9, 1.9, 1.9 इतने बिलियन ईयर्स एगो की हमको सारी ओरोजेनी दिख रही है। सबके बेस में हमको Graphite देखने मिलता है, अरावलीज इंक्लूडेड। जी हाँ दोस्तों, अरावलीज के भी बेस में आप देखें तो Graphite दिखता है, जो बताता है किस प्रकार से प्लेट्स कन्वर्ज किए। उसमें एक ओशनिक पार्ट था, वो ओशनिक पार्ट क्या हुआ है, वो ओशनिक पार्ट में जो Planktons थे वो लुब्रिकेंट का काम किए जब वो Graphite में तब्दील हुए। तो Graphite बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आज भी अगर हम देखें तो Graphite का इस्तेमाल किया जाता है एंड आने वाली फ्यूचर ग्रीन टेक्नोलॉजी में भी इसका इस्तेमाल बढ़ेगा। अगर Graphite कंजम्पशन की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है Graphite का इलेक्ट्रोड्स बनाने में। जो बैटरी होती है उसमें जो इलेक्ट्रोड्स हैं उसमें Graphite का इस्तेमाल किया जाता है। इसके सिवा Graphite को रिफ्रैक्टरी मटेरियल की तरह भी बहुत ज्यादा यूज किया जाता है, क्योंकि Graphite अगर आप देखें तो इसकी जो मेल्टिंग पॉइंट होती है वो काफी ज्यादा है, करीबन साढ़े तीन हजार डिग्री सेल्सियस के पास, 3300 कुछ होती है, तो काफी हाई मेल्टिंग पॉइंट है। इस वजह से इसको आप अगर हम देखें तो स्टील फर्नेसेस देखें तो उसमें हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लाइनिंग कर सकते हैं और इस प्रकार से रिफ्रैक्टरी मटेरियल की तरह यूज कर सकते हैं because of very high melting point, तो इसका भी इस्तेमाल इसमें किया जाता है। तो रिकैप यहाँ पे मैंने स्लाइड डाल दिया है, जो कुछ पढ़ाया है यहाँ पे रिकैप में आपको मिल जाएगा, नोट्स आपको पीडीएफ मिल जाएंगे, मैंने आपको टेलीग्राम चैनल भी स्टार्टिंग में बता दिया है, तो वहां से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। बड़ा इंपॉर्टेंट न्यूज था ये।
तो दोस्तों आज की क्लास पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। Pathfinder चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जरूर कर लें। और साथ साथ दोस्तों आपको कहना चाहूंगा, जब भी Unacademy अगर आप सब्सक्रिप्शन लेने का सोच रहे हैं तो यूज द कोड KC10, क्योंकि जब आप ये कोड यूज करेंगे तो इससे आपको मेरी हैंड होल्डिंग मिलती है। और जो भी गाइडेंस आपको चाहिए, फिर वो चाहे जीएस में हो, एसए में हो, ज्योग्राफी ऑप्शनल में हो, तो सारे सब्जेक्ट्स ऑफ जीएस में सब कुछ कवर करूंगा और आपको बेस्ट गाइडेंस प्रोवाइड करूंगा अगर आप KC10 कोड से Unacademy सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो। इसके सिवा दोस्तों यूपीएससी एनुअल प्राइस हाइक को एक्सटेंड कर दिया गया है 23 दिसंबर तक, तो वक्त है 23 दिसंबर तक। 3 मंथ एक्सटेंशन भी मिलेगा, यानी 3 मंथ एडेड सब्सक्रिप्शन मिलेगी अगर आप एक साल या उससे अधिक की plus GS and combo subscription लेते हैं तो। 3000 से प्राइस हाइक होने वाली है 1 ईयर एंड अबव सब्सक्रिप्शन में, और 2000 से प्राइस हाइक होने वाली है प्लस जीएस सब्सक्रिप्शन में, 3000 जीएस ऑप्शनल कॉम्बो सब्सक्रिप्शन में। साथ साथ दोस्तों यूपीएससी मेगा कॉम्बैट है, जैसा आप देख सकते हैं, तो 60 मिनट 56 सवाल हैं, 19 दिसंबर सुबह 11 बजे, तो वक्त तारीख याद रखें और इसका हिस्सा बने। iPad, laptop, Kindle, smart watch, Amazon voucher, सब कुछ यहाँ पर हम प्रोवाइड कर रहे हैं एज अवार्ड। तो ये इनका फायदा आप जरूर उठाएं, अपनी पढ़ाई में बहुत मददगार साबित होंगे। साथ साथ दोस्तों फ्री टेस्ट सीरीज है, तो इसके लिए भी आप जरूर Unacademy का हिस्सा बने, फ्री टेस्ट सीरीज का हिस्सा बने। Use the code KC10। UPSC CSE batches हैं 15 दिसंबर और 22 दिसंबर दोनों से स्टार्ट हो रहे हैं, 2022 के बैच, 2023 के बैच। तो आपको क्या करना है, Unacademy सब्सक्रिप्शन अगर लेने का सोच रहे हैं तो यही टाइम है दोस्तों। एक साल की सब्सक्रिप्शन के साथ हम 20 किताबें भी आपको घर पर पहुंचवाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। तो दोस्तों आपकी जो मिशन है Unacademy में, हम जानते हैं आपको एग्जाम क्लियर करना है और उसके लिए लोन भी हम प्रोवाइड कर रहे हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक आप देख सकते हैं, तो उसको फिलअप करें, use the educator name Kinjal Choudhary, code KC10, और उसके बाद मैं और मेरी टीम आपके लोन की फुलफिलमेंट के लिए ज़रूर प्रयास करेंगे। कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं है इस लोन की, इंटरेस्ट लेन इंटरेस्ट रेट जो है इस लोन की वो 0% है, फ्लेक्सिबल टेन्योर है, मिनिमम पेपर वर्क है और बहुत टाइमली इसको हम प्रोवाइड भी करवा देंगे। तो दोस्तों अगर आप सब्सक्रिप्शन की कॉस्ट देखें दोस्तों, तो जो कीमत है एक साल के प्लस सब्सक्रिप्शन की कीमत है दोस्तों KC10 कोड के इस्तेमाल के बाद आप देख सकते हैं 45,000 rupees for 1 year GS subscription. वही दोस्तों अगर आप जीएस प्लस सब्सक्रिप्शन, वही अगर आप आइकनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसकी एक साल की कीमत है 67,050 rupees for 1 year iconic subscription. वही दोस्तों अगर आप ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो इसकी एक साल की कीमत है 24,750 रुपए। ये कीमत तब है जब आप कोड KC10 यूज कर रहे हैं। साथ ही साथ आपको बता देता हूं तो Unacademy जब भी आए यूज द कोड KC10, क्योंकि इससे आपको मेरी मेंटरशिप मिलती है। Thank you so much for joining and have a great day. Let's crack it.